बीबीसी रेडियो के लाइव शो में पीएम नरेंद्र मोदी और उनकी निन्यानवे साल की मां के खिलाफ अपशब्द कहे जाने का मामला सामने आया है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार live show BBC Asian network की ओर से किया गया था। उसी कार्यक्रम में कथित रूप से पीएम मोदी और उनकी मां को गाली दी गई। शो में एंकर की ओर से पूछे गए सवाल पर कॉलर ने जवाब देते हुए मोदी और उनकी मां को लेकर अपमानजनक टिप्पणी कर दी। बीबीसी एशियन नेटवर्क के उस लाइव शो का ऑडियो क्लिप इस समय सोशल मीडिया में वायरल हो रहा है। अब मोदी और उनकी मां को गाली देने के मामले ने तूल पकड़ लिया है। लोगों ने बीबीसी को बैन करने तक की मांग कर दी है। दरअसल यूके में बीबीसी एशियन नेटवर्क द्वारा सिखों पर तीन घंटे का लाइव शो चलाया था। ब्रिटिश सोप ओपेरा ईस्टएंडर्स के एक एपिसोड में सिखों की पगड़ी को ताज कहकर पुकारा गया था। इसी को लेकर लोगों की प्रतिक्रिया जानने के लिए बीबीसी की ओर से चर्चा वाला कार्यक्रम रखा गया था, जिसमें यह जानने की कोशिश की गई थी कि इस मामले को लेकर यूके में सिख समुदाय गर्व महसूस करते हैं या नहीं। बताया जा रहा है कि उस कार्यक्रम को प्रिया राय ने होस्ट किया था। शो में साइमन नाम के कॉलर ने हिस्सा लिया और एंकर के सवालों का जवाब दिया और उसी दौरान उन्होंने पीएम मोदी व उनकी मां को अपशब्द कहे। हालाँकि साइमन की ओर से अचानक आई प्रतिक्रिया से एंकर प्रिया राय भी चौंक गई, जिसके बाद एंकर ने मामले को संभालने की पूरी कोशिश की, लेकिन तब तक मामला काफ़ी हद तक बिगड़ चुका था। बताया जा रहा है कि मोदी और उनकी मां को लेकर अपमानजनक शब्द का प्रयोग करने वाला कॉलर साइमन पहले भी इस तरह के कमेंट कर चुका है। इधर पीएम मोदी और उनकी मां को अपशब्द कहे जाने का मामला काफ़ी तूल पकड़ चुका है। सोशल मीडिया में इसकी घोर निंदा की जा रही है। इसके साथ ही लोगों ने कड़ी आपत्ति दर्ज कराते हुए रेडियो शो होस्ट के साथ बीबीसी को भी लताड़ा। लोगों का कहना है कि आखिर कॉलर के आपत्तिजनक कमेंट्स पर शो की होस्ट और संस्था ने ऐतराज क्यों नहीं जताया। इधर पीएम मोदी और उनकी मां को लाइव शो के दौरान गाली दिए जाने का मामला तूल पकड़ने लगा तो बीबीसी की एंकर प्रिया राय ने माफी मांग ली। एंकर ने माफी मांगते हुए कहा, हम एक अतिथि द्वारा इस्तेमाल की गई भाषा के लिए क्षमा चाहते हैं। यहाँ एक लाइव शो है और हम विवादास्पद मुद्दों पर चर्चा करते हैं, लेकिन जिस प्रकार की भाषा का प्रयोग किया गया उसका समर्थन नहीं किया जा सकता। मैं उस अपराध के लिए फिर से खेद व्यक्त करना चाहती हूँ।